Hello and welcome to our YouTube channel Lakshya For Success. एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Lakshya For Success में। आज हम ncert का देखिए class 9th का हिस्ट्री यानी SST का चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, जो कि पहले चैप्टर का पार्ट 3 होगा। अगर आपने part 1 और 2 नहीं देखा है तो आप ज़रूर डिस्क्रिप्शन में चले जाइएगा, आपको वहाँ लिंक मिलेगा और जा कर के वीडियो को देख लीजिएगा, तभी आपको इस पार्ट की बातें समझ में आएंगी, नहीं तो आपको बहुत सारी बातें समझ में नहीं आएंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। इस पिक्चर में आप देख रहे होंगे किस तरह से हमने बताया था कि जो फ्रांस बटा हुआ था वो सोशल सिस्टम में तीन भागों में बटा हुआ था। किसमें बटा हुआ था? तीन भागों में, ठीक है। तीन समाज में इस प्रकार बटे हुए थे। देखिए हमने आपको बताया था कि जो फर्स्ट स्टेट थे उनको चर्च या क्या कहा जाता था, क्लर्जी कहा जाता था, वो चर्च के लोग हुआ करते थे फर्स्ट स्टेट में, ठीक है। और सेकंड स्टेट के लोग कौन थे? वो नोबेलिटी में थे, यानी नोबेल लोग हुआ करते थे, जो जमींदार फ्यूडल लॉर्ड्स थे वो हुआ करते थे सेकंड स्टेट में, ठीक है। और थर्ड स्टेट में कौन थे? थर्ड स्टेट में वही आर्टिसन, प्रोफेसर और आपके फार्मर, पीसेंट्स और आपके स्टूडेंट्स, ये सब आते थे मेन थर्ड स्टेट में, ठीक है। और थर्ड स्टेट के ही लोगों को टैक्स देना पड़ता था। तो वही मैं आपको मैं बताता हूँ कि किस तरह से इसमें देखिए फार्मर जो है, इस पिक्चर में आप देख रहे होंगे, फार्मर बेचारा बहुत कायदे से अपना सामान लेकर खड़ा हुआ है और किसके साथ खड़ा हुआ है? देखिए जो फ्यूडल लॉर्ड्स बैठे हुए हैं, यानी सामंतवादी लोग, यानी कुलीन वर्ग के लोग, यानी इसको हम और कह सकते हैं नोबिलिटी, वो बैठी हुई है सामने, उसके एक व्यक्ति बैठा हुआ है जो कि बहुत सारा टैक्स वसूलता है फार्मर से। देखिए किस तरह से फार्मर बेचारा एक हाथ में सलाद लिया हुआ है और दूसरे हाथ में जो है बहुत सारे पैसे लिया हुआ है, इस हाथ में पैसे और यहाँ पे देखिए आप सलाद लिया हुआ है, इसके ऊपर कोई तरस नहीं खाता। यहाँ पे देखिए आप पढ़िए, this poor fellow bring everything, grain, fruits, money, salad, the fat lord sits there ready to accept it all. जो गरीब इंसान है उसने सारी चीज़ लेके आई है, चाहे वो ग्रेन यानी अनाज हो, चाहे फ्रूट यानी फल हो, मनी पैसा हो, सलाद, ये सब च-, लेकर चीज़ें आई हैं, ठीक है। लेकिन जो मोटा बैठा हुआ लॉर्ड है, वो जो एक भगवान की तरह बैठा हुआ है लॉर्ड, यानी वो नोबल व्यक्ति है, नोबिलिटी का यानी सेकंड स्टेट का व्यक्ति है, वो वहाँ पर एकदम सब कुछ तैयार है लेने के लिए। He does not even care to grace him with a look, वो उसको देखना भी पसंद नहीं करता है, क्योंकि देखिए वो कहता है कि मुझे सलाद और, और पैसे लेकर रख कर चले जाओ, अनाज रख के चले जाओ, मुझे, मैं तुम्हें देखना भी पसंद नहीं करता। और इस तरह से वो अपने तानाशाही में बैठा हुआ है, ठीक है। आप देख सकते हैं इस पिक्चर में, ठीक है। आप देखिए इसमें आगे भी बढ़ते हैं हम, ठीक है। देखिए आगे क्या लिखा हुआ है यहाँ पे आप देखिए, the noble man is the spider, the peasant The fly, यानी बताया गया है कि इस चित्र में जो नोबल मैन है, जो सेकंड स्टेट के लोग हैं नोबिलिटी के या फ्यूडल लॉर्ड्स, वो एक स्पाइडर की तरह काम कर रहे हैं, यानी एक मकड़ी की तरह काम कर रहे हैं, जबकि जो बेचारा किसान है वो एक किसकी तरह है, फ्लाई यानी मक्खी की तरह है, यानी फ्लाई यानी मक्खी की तरह है, यानी कभी भी वो उनको अपने जाल में फंसा लेते हैं, आसानी से उनसे काम करवाते हैं और लास्ट में काम करवाने के बाद उनसे अनाज भी लेते हैं, फ्री में सलाद भी लेते हैं और बहुत सारे पैसे भी लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं इस पिक्चर में, ठीक है। आइए देखते हैं इसके, इससे पता चलता है कि किस तरह से सेकेंड स्टेट के लोग फार्मर्स और बेचारे पीसेंट्स के ऊपर बहुत ज़्यादा जुल्म करते हैं। तो इससे आपको पता चल सकता है एक पिक्चर से, ठीक है। आते हैं स्टेट पढ़ते हैं अगले 1.1 को और इसमें क्या दिया हुआ है देखिए। The struggle to survive, struggle किया गया यानी संघर्ष किया गया जिंदा रहने के लिए, सर्वाइव यानी बचने के लिए स्ट्रगल क्या किया गया देखिए। The population of France rose from about 23 million in 1715 to 28 million in 1789। उस वक्त दोस्तों जो फ्रांस की जनसंख्या थी यानी पॉपुलेशन था वो करीब करीब दो करोड़ तीस लाख था 1715 में। 1715 में कितना था? दो करोड़ तीस लाख था। लेकिन धीरे धीरे अगर समय के बढ़ने के साथ साथ 1789 में यानी सत्रह सौ नवासी जब आ गया तो जनसंख्या यानी पॉपुलेशन बढ़ करके वो कितनी हो गई थी? वो हो गई थी आपके 28 मिलियन। 28 मिलियन का मतलब टू करोड़ एंड एट्टी लाख, यानी करीब करीब आप देख सकते हैं कि 50 लाख जनसंख्या बढ़ चुकी थी, ठीक है। अब आप देखिए आगे क्या लिखा हुआ है, पढ़ते हैं हम। This led to a rapid increase in the demand for food grains, जिसकी वजह से जनसंख्या जब बढ़ी, पॉपुलेशन जब बढ़ा, तो अनाज की मांग भी धीरे धीरे बढ़ने लगी। Production of grains could not keep pace with the demand, जो डिमांड थे उतने ज़्यादा क्रॉप्स यानी फसलों का उत्पादन नहीं हो पा रहा था, उतने ज़्यादा अनाज का उत्पादन यानी प्रोडक्शन नहीं हो पा रहा था। क्यों नहीं हो पा रहा था? क्योंकि देखिए पुराने ज़माने में अगर आप दो से तीन सौ चार सौ साल पहले जाएंगे तो उस समय जो है वो बहुत सारे यंत्रों की, बहुत सारे उपकरणों की खोज नहीं हुई थी, ठीक है, इंस्ट्रूमेंट की खोज नहीं हुई थी जो आज हम उपयोग करके आसानी से प्रोडक्शन कर लेते हैं, बढ़ा लेते हैं, जैसी मर्जी उतना ज़्यादा जो है अपना प्रोडक्शन बढ़ा लेते हैं। लेकिन पहले ऐसा नहीं होता था। पहले जो है इंस्ट्रूमेंट की खोज इतनी नहीं हुई थी, जिसकी वजह से अगर डिमांड ज़्यादा हो जाती थी तो उसको सप्लाई करना लगभग लगभग नामुमकिन हो पाता था। तो इसकी वजह से यहाँ पे देखिए क्या हुआ, डिमांड तो बहुत ज़्यादा बढ़ गई ग्रेन की, लेकिन सप्लाई उतना नहीं हो पाया, मतलब कि उसकी पूर्ति उतनी नहीं हो पाती थी। So the price of bread which was the staple diet of the majority rose rapidly. तो इसकी वजह से क्या होगा, देखिए जब कोई भी सामान मार्केट में कम होगा तो उसका प्राइस ऑटोमेटिक बढ़ेगा, मतलब कुछ ही लोगों के पास अगर कोई सामान होगा तो जाहिर सी बात है, फॉर एग्जांपल जैसे मैं कह-, कहता हूँ कि पार्ले जी अगर किसी दो ही या तीन ही दुकानदार के पास है मार्केट में और पूरे मार्केट में पार्ले जी नहीं है, तो वो दो या तीन दुकानदार क्या करेंगे, उस जो दो रुपए का पार्ले जी है उसको बढ़ाकर तीन रुपए का बेचेंगे, मतलब कि वो उसका रेट बढ़ा देंगे। वही इसमें बताना चाह रहा है कि जिसकी वजह से जो प्राइस था ब्रेड का, जो कि एक स्टेपल डाइट था, मतलब कि रोज़ खाने वाले लोगों, फ्रांस जो है, फ्रांस के लोग रोज़ खाते थे जो ब्रेड को, उसका प्राइस बहुत तेज़ी से बढ़ने लगा। ठीक है, इस बात को समझिएगा। उसके बाद आगे पढ़ते हैं, most workers were employed as a labourers in workshop. बहुत सारे जो कर्मचारी थे उस वक्त, एम्प्लॉयर थे, वो कहाँ काम करते थे, लेबर के रूप में वर्कशॉप में काम करते थे। यानी वर्कशॉप में यानी जो गाड़ी वाड़ी बनाने का जो जगह होता है वहाँ पे, या तो मतलब जो सरकारी काम में होते थे, वो एक एम्प्लॉयर की तरह काम करते थे, लेबर की तरह। ठीक है, whose owned fixed their wages, जो कि उनका जो ओनर था वो क्या करता था, ओनर फिक्स करता था उनकी मजदूरी को। जो मजदूरी होता था कौ, कौन फिक्स करता था, उसका जो मालिक होता था वही फिक्स करता था, जो प्राइवेट कंपनियों में अगर काम कर रहे हो लेबरर तो। But wages did not keep pace with the rise in price. इसमें क्या हुआ कि देखिए, प्राइस तो चीज़ों का बढ़ गया, लेकिन उसी के अकॉर्डिंग उसकी उन, उनकी सैलरी बिल्कुल नहीं बढ़ी। अगर कहने का बात कह दें कि मान लीजिए कि कोई व्यक्ति है जो कि दस रुपये कमाता है, लेकिन अगर अ, उसका दाम बढ़ गया सामान का, तो, तो जाहिर सी बात है कि वो उसको ज़्यादा कमाना पड़ेगा तब ना वो सामान ले पाएगा। लेकिन दाम बढ़ गया सामान का, लेकिन उसकी सैलरी दस का दस ही रुपये रह गई, यानी उसकी सैलरी नहीं बढ़ी। यही बताया गया है कि मजदूरी जो थी वह सामान के हिसाब से मजदूरी नहीं बढ़ी। अगर मजदूरी बढ़ जाती तो फिर सामान खरीदना आसान हो जाता। तो इससे और दिक्कत होने लगी फ्रांस के लोगों को, जो थर्ड स्टेट के लोग थे। ठीक है, so the gap between the poor and the rich widened, जिसकी वजह से गरीब और अमीर के बीच की जो खाई थी और ज़्यादा गहरी होती गई। The things became worse whenever drought or hail reduce the harvest. जब स्थिति और ज़्यादा ख़राब और ख़तरनाक हो जाती, जब वहाँ पे और ज़्यादा सूखा पड़ जाता और कभी-कभी फसल जब कम होती तो बहुत ज़्यादा खतरनाक मौसम आ जाता था उस वक्त, यानी और ज़्यादा खतरा हो जाता था फ्रांस के लोगों के लिए। क्योंकि जब जाहिर सी बात है अगर आपका फसल नष्ट हो जाएगा और आप कम मात्रा में उसका उत्पादन करेंगे यानी प्रोडक्शन करेंगे, और यहाँ तक कि जब सूखा पड़ जाएगा, बिल्कुल बारिश नहीं होगी, तो उसकी वजह से भी हमारा फसल कम होने, होने की गुंजाइश होती है, जिसकी वजह से रेट और ज़्यादा धीरे-धीरे बढ़ने लगता है सामानों का। चलिए आगे आते हैं, पढ़ते हैं, देखते हैं क्या दिया हुआ है। देखिए, this led to a substance crisis, something that occurred frequently in France during the old regime.
यह ऐसी बात थी जो लगातार ये बता रही थी कि जो शासन चल रहा था वो फ्रांस में, वो लगातार ऐसी ही बार बार बातें हुआ करती थी, ऐसे ही कंडीशन, ऐसी ही स्थिति, ऐसा ही सिचुएशन बार बार फ्रांस में उत्पन्न हो रहा था। ये लगातार खाने की प्रॉब्लम जनता को खतरनाक बना रही थी राजा के खिलाफ। मतलब कहने का ये है कि राजा के खिलाफ आवाज़ उठाने के लिए मजबूर कर रही थी। यहाँ पे सामान महँगा हो रहा है, सामान खरीदने के लिए लोगों के पास पैसा नहीं है, उनका सैलरी उस हिसाब से नहीं बढ़ पा रहा है और यहाँ पे उल्टा राजा टैक्स उनके ऊपर लगा रहा है। तो दोनों तरफ से वो परेशान थे। एक तरफ किसकी वजह से? एक तरफ राजा की वजह से, क्योंकि उनके ऊपर टैक्स लगाया जा रहा था राजा की तरफ से, दूसरी तरफ सामान महँगे होने की वजह से, और लगातार वो दोनों वजहों की वजह से उनका सबसे खतरनाक स्थिति तब आया जब उन्होंने राजा के खिलाफ, जो कि लुई सोलहवां था, उसके खिलाफ क्रांति की शुरुआत कर दी। तो यही वजह था। देखिए कुछ कुछ वजह आपको मैं पढ़ा रहा हूँ, वो ये था। देखिए आगे चलते हैं और क्या वजह हो सकते हैं, पढ़ाई करते हैं उसके। देखिए 1.3 में आप पढ़िएगा, a growing middle class envisages an end to privileges, यानी जो ग्रोइंग मिडिल क्लास था वो क्या था, कैसे काम कर रहा था, आपको इसमें पता चलेगा। देखिए इन द पास्ट, यानी अगर पुराने ज़माने में आप देखेंगे, पुराने समय में फ्रांस में पीसेंट एंड वर्कर्स, जो किसान थे और कारीगर थे, had participated in revolt against increasing tax and food scarcity. देखिए जो लगातार दाम बढ़ रहे थे सामानों के और साथ ही साथ जो टैक्स बढ़ाए जा रहे थे राजा के द्वारा, उसके खिलाफ उठ खड़े हुए थे कौन-कौन? जो किसान थे और वर्कर थे, वो खड़े हुए थे और उन्होंने आंदोलन कर दिया था राजा के खिलाफ। किसको लेकर के? टैक्स को बढ़ाने को लेकर के और खाने की कमी को लेकर के। But they lack the means and programs to carry out full scale measure that would bring about a change in the social and economic order. लेकिन उनकी जनसंख्या यानी उनका पॉपुलेशन जो लगातार रिवोल्ट कर रहे थे, उन व्यक्तियों का, उन पर्सन का जो पॉपुलेशन था वो बहुत कम था, यानी दो ही चार लोग, दस ही लोग, बीस लोग, पचास सौ लोग एक लिमिटेड सिचुएशन में, मामला में क्या कर रहे थे, वो लगातार रिवोल्ट कर रहे थे अपने एक सीमित लोकेशन में, मतलब एक, एक छोटा सा जगह पे वो अपना रिवोल्ट कर रहे थे, उससे कुछ होने वाला नहीं था। अगर जो पॉपुलेशन ज़्यादा होती लोगों के रिवोल्ट करने की तो इससे असर पड़ता राजा के ऊपर, लेकिन बहुत छोटे मात्रा में एकदम, एकदम कह सकते हैं कि स्मॉल स्केल पर ये रिवोल्ट हो रहा था, इसलिए ज़्यादा प्रॉब्लम राजा को उस वक्त हुई नहीं, जिससे कि सोशल और इकोनॉमिक कोई चेंजिंग आ सके। This was left to those groups within the third estate who had become prosperous and had access to education and new ideas. देखिए, दिस वाज लेफ्ट, यह बात उन लोगों को अलग कर गई, किनको? To those who groups within the third estate Who had become a prosperous. कुछ थर्ड स्टेट में भी जो लोग थे वो कुछ लोग अमीर हुआ करते थे। जैसे कौन थे? प्रोफेसर के जो लड़के होते थे वो पढ़ाई करते थे अपना, उनको महंगाई से कोई दिक्कत नहीं होता था। जो बड़े-बड़े टीचर के लोग थे उसमें भी जो है कि बड़े-बड़े टीचर के लोग भी पढ़ते थे, बच्चे उनके पढ़ लेते थे, उनको कोई दिक्कत नहीं होता था। दिक्कत जो होता था फार्मर्स के बच्चों को होता था, यानी जो मूर्तिकार हैं, फार्मर्स हैं, पीसेंट्स हैं और जो, अ, आर्टिसंस हैं, उनको दिक्कत होता था। ठीक है, इस बात को समझना है आपको। उसमें से थर्ड स्टेट के भी कुछ लोग क्या थे, प्रॉस्पेरस थे, यानी कुछ अमीर लोग थे, ठीक है ना, तो वो आराम से अपना एजुकेशन ले लेते थे। ठीक है, तो इसमें आगे पढ़िए, देखिए द एटीन्थ सेंचुरी, यहाँ पे पढ़िए, eighteen century witnessed the emergence of social groups. अट्ठारहवीं सदी में हमने बताया था, अठारहवीं सदी का मतलब क्या होता है, एटीन सेंचुरी का मतलब, एटीन सेंचुरी का मतलब होता है 1700 के एक साल ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा एटीन सेंचुरी। ठीक है, एटीन सेंचुरी के स्टार्ट में यह हम देख सकते हैं कि किस तरह से सोशल ग्रुप यानी अलग-अलग ग्रुप बनने लगे इन लोगों के लिए जिन्होंने आंदोलन करना शुरू किया था, उनके अलग-अलग ग्रुप बनने लगे। टर्म द मिडिल क्लास, उनको मिडिल क्लास कहा गया। Who earn their wealth through an expanding overseas trade and from the manufacturer of goods such as woollen and silk textile that were either exported और brought by the richer member of society. देखिए इसमें कुछ ऐसे व्यक्तियों का ग्रुप बन चुका था जो कि बहुत अमीर हुआ करते थे, वो मिडिल क्लास कहलाते थे। देखिए वो लगातार अपने सामान को बाहर भेज करके वो पैसा कमाते थे और वो सामानों का मैन्युफैक्चरिंग भी करते थे, यानी गुड्स बनाते थे। यहाँ तक कि जो वुलन सिल्क थे वो भी बनाते थे, टेक्सटाइल जो, अ, उद्योग होता है, इंडस्ट्रीज होता है, उसमें वो काम करते थे बहुत ज़्यादा, और उसके सामान को दूसरे देशों में भेज करके फ्रांस के जो अमीर घर के लोग थे, मिडिल क्लास के, वो पैसा अपना कमा लेते थे और बहुत ज़्यादा अमीर हो जाते थे। In addition to merchant and manufacturer, the third estate included professions such as lawyers or administrative officials. Third estate में बहुत सारे प्रोफेशन वाले व्यक्ति थे, जैसे कि लॉयर्स, डॉक्टर्स थे, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिशियल थे जो कि लगातार सरकार के लिए काम कर रहे थे, उसमें भी थर्ड स्टेट के कुछ लोग थे। तो आपको यह समझना होगा वो लोग बहुत ही ज़्यादा वेल्दी थे, मतलब पैसे से कमज़ोर नहीं थे। All of these were educated and believed that no group in society should be privilege by birth. उनका यह मानना था, जो एजुकेटेड थे थर्ड स्टेट के लोग, उनका यह मानना था कि कोई भी व्यक्ति को जन्म से ही उनको विशेष अधिकार नहीं प्राप्त होने चाहिए, प्रिविलेज नहीं प्राप्त होने चाहिए जन्म से। ऐसा नहीं है कि जन्म अगर किसी व्यक्ति का हो तो उसको जो है कि ज़मीन दे दिया जाए फ्रांस के 10% और किसी दूसरे का ज-, जन्म हो तो उसको कुछ नहीं दिया जाए। तो ये एक मतलब क्या हुआ, ये एक डिस्क्रिमिनेशन है जिसकी वजह से उन्होंने कहा कि नहीं, कोई को भी बर्थ के हिसाब से कोई प्रिविलेज नहीं दिया जाएगा, मतलब विशेषाधिकार नहीं दिया जाएगा। Rather a person social position must be depend on his merit. और बताया कि किसी भी व्यक्ति का जो पोजीशन है वो मेरिट पे डिसाइड होना चाहिए, मतलब उसके गुण पे डिसाइड होना चाहिए कि वो कैसा है व्यक्ति, ठीक है, वो कैसा कार्य कर रहा है। These ideas envisaging a society Based on freedom and equal laws and opportunities for all. उन्होंने बताया कि सबके लिए एक इक्वल राइट होना चाहिए और सबको इक्वल अपॉर्चुनिटीज मिलना चाहिए। वो थर्ड स्टेट के जो पढ़े लिखे प्रोफेसर्स के लोग थे, उन्होंने यह बात उठाना शुरू कर दिया। Were put forward by philosopher such as John Locke and Jean Jacques Rousseau in his two treatise of government. Locke sought to refute the doctrine of the divine and absolute right. देखिए, इसमें से आपको पता चलेगा कि कुछ ऐसे फिलोसफर्स भी थे जिन्होंने मानना था कि जो सोसाइटी है वो इक्वल होना चाहिए, जो सबके साथ अधिकार होने चाहिए, सबकी बराबर होनी चाहिए। जैसे रूसो जो बहुत बड़ा फिलोसफर था, जिसने यह बात कही भी थी कि उसने सोशल कॉन्ट्रैक्ट एक किताब भी लिखी थी, बुक भी लिखी थी, जिसमें बताया था कि सभी लोगों का जो राइट होना चाहिए वो इक्वल राइट होना चाहिए, सबको समान अधिकार मिलना चाहिए, किसी को जन्म से अधिकार नहीं मिलने चाहिए। इसी तरह जॉन लॉक भी हुए, उन्होंने भी कहा कि जन्म से किसी को अधिकार नहीं मिलना चाहिए, सब व्यक्ति को बराबर होना चाहिए। ठीक है, चलिए देखते हैं आगे। इस तरह से धीरे धीरे व्यक्तियों के अंदर फ्रांस के जो यूनिटी की भावना आने लगी थी। तो उसी में आप आगे लाइन पढ़ते हैं, ऑफ द मोनार्क, यानी मोनार्क के सामने सब कोई बराबर होना चाहिए, यानी राजा के सामने। Rousseau carried the idea forward, Rousseau ने इस आइडिया को आगे लेकर फॉरवर्ड किया, यानी आगे गए, आगे लेकर चले। कैसे? Proposing a form of government based on a social contract between people and their representative. उन्होंने यह बात कहा कि ऐसे लोगों की सरकार बननी चाहिए जो लोगों के प्रति जवाबदेह हो, मतलब कि एक कॉन्स्टिट्यूशन से सरकार बननी चाहिए। उन्होंने अपनी एक किताब, मैंने बोला था कि रूसो ने एक किताब लिखी थी जिसका नाम था सोशल कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है, और उसके बाद एक किताब लिखी गई थी in the spirit of law, spirit of law यानी कानून की आत्मा, जो कि मॉन्टेस्क्यू ने लिखी थी। उसके ऊपर उन्होंने बताया था कि किस तरह से पावर का डिवीजन होना चाहिए, मतलब पावर जो है वो सिर्फ राजा के हाथ में नहीं होना चाहिए, बल्कि हर व्यक्तियों के हाथ में पावर होना चाहिए और पूरा मेन पावर जनता के हाथ में होना चाहिए। यानी गवर्नमेंट का जो मेन पावर है वो एक किस में होनी चाहिए, वो होनी चाहिए जनता के हाथ में, और वो भी तीन तरह के डेमोक्रेसी में अंग होने चाहिए, पार्ट होने चाहिए। वो कौन से हैं? वो लेजिस्लेटिव हैं, वो एग्जीक्यूटिव हैं और एक जुडिशरी हैं। लेजिस्लेटिव उसको कहते हैं जो हमारे कानून को बनाता है, to make laws, to make laws यानी कानून को बनाने वाले को हम क्या कहते हैं, लेजिस्लेटिव कहते हैं, ठीक है। एग्जीक्यूटिव उसे कहते हैं जो कानून को लागू करवाता है यानी इम्प्लीमेंट करवाता है, ठीक है। और जुडिशरी उसको कहते हैं जो कानून को देखता है कि क्या वह कानून सही बना है या गलत बना है, इसकी ये जांच करता है यानी इन्वेस्टिगेट करता है, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे उसके। This model of government was put was put into force in the USA. इससे पहले ऐसी ही सरकार यूएसए में चलती थी जिसमें तीनों तरह के अधिकार बराबर होते थे लोग के, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी की, ठीक है। After the thirteen colony declare their independence from Britain, यानी ब्रिटेन से आज़ादी के बाद, मैंने पहले और दूसरे वीडियो में आपको बताया भी था कि यूएसए जो था वो ब्रिटेन के अंडर में था, यानी गुलामी में था, ठीक है। बाद में फ्रांस ने ही मिलकर यूएसए के लोगों के साथ ब्रिटेन को वहाँ से भगा दिया था। The American constitution constitution and its Guarantee of individual right was an important example for political thinkers in France. France के लोगों के मन में यह विचार आया कि जिस तरह अमेरिका आज़ाद होने के बाद अपने सारे नागरिकों के लिए एक समान संविधान बनाया और कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के साथ साथ उसको इक्वल राइट दिया, उसी तरह फ्रांस के लोगों को भी इक्वल राइट मिलना चाहिए। ठीक है, कोई देश में अगर होता है दूसरी बात तो वो जाहिर सी बात दूसरे देश भी तो कहते हैं कि हमें भी ये मिलना चाहिए। यही बात फ्रांस, अ, सीख रहा था किससे, अमेरिका से, क्योंकि अमेरिका कब आज़ाद हो चुका था, 4 जुलाई 1776 को। मैंने बताया भी था आप लोगों को कि 4 जुलाई 1776 को किसकी सहायता से आज़ाद हुआ था, फ्रांस की ही सहायता से आज़ाद हुआ था। ठीक है, चलिए आ जाते हैं लास्ट पॉइंट पे अपने पढ़ते हैं। ठीक है, देखिए, the ideas of these philosopher were discussed intensively in saloons and coffee houses and spread among people through books and newspapers. जो यह विचार थे फिलोसोफर के, वो बहुत जगह पे तो सैलून जो बाल कटाया जाता है वहाँ पर वो बैठ बैठ कर लोगों को इकट्ठा कर कर बताया करते थे कि देखो राजा ये बहुत ज़्यादा तुम्हारे साथ गलत कर रहा है, राजा लगातार टैक्स बढ़ा रहा है और टैक्स के साथ साथ सामान भी महंगे करते हुए जा रहा है और उसके पास कोई ऐसी, अ, सिनारियो नहीं है जिससे कि वह, और कोई उसका पॉलिटिकल सिस्टम ऐसा नहीं है जिसकी वजह से वह तुम्हारी रक्षा कर पाए, यानी तुमको सेव कर पाए। ठीक है, वो हमेशा तुम्हारे पर टैक्स ऐसे ही बढ़ाता जाएगा, तो तुम सतर्क हो जाओ और तुम राजा के खिलाफ खड़े हो जाओ और उठ करके क्रांति की तरफ बढ़ो, यानी रिवोल्यूशन करो। कॉफ़ी हाउसेस में बैठ करके फिलोसोफर ने लोगों को समझाना शुरू कर दिया। कुछ कुछ लोग जो नहीं सुन सकते थे उनको चित्रों के माध्यम से, यानी पिक्चर के माध्यम से और साउंड के माध्यम से जो है दिखाना शुरू कर दिया। मान लीजिए जो सुन नहीं सकता उसको देख तो सकता है, तो वो पिक्चर के बना बनाकर आर्टिसंस ने बनाना शुरू कर दिया राजा के खिलाफ और उनको बताना शुरू कर दिया कि देखो राजा किस तरह से, अब अभी मैंने आपको पिक्चर एक दिखाया भी था स्टार्टिंग में, वो पिक्चर बनाया गया था आर्टिसन द्वारा और बताया गया था कि देखो किस तरह से एक किसान को छोटा समझा जा रहा है और वो उसके ऊपर लगातार जो है ये बड़े लोग उसके ऊपर जुल्म कर रहे हैं। ठीक है, वो बेचारा कितना अच्छे से सामान लेकर खड़ा हुआ है, सलाद लेकर खड़ा है, अनाज लेकर खड़ा है और साथ ही साथ बहुत पैसे भी लिया हुआ है, लेकिन उसकी कोई इज्जत नहीं है उसके सामने। ठीक है, तो इस तरह से बहुत सारे फिलोसोफर ने, अलग-अलग लोगों ने लोगों को बनाया और कहा कि देखिए आपको राजा के खिलाफ खड़े हो जाना चाहिए। उन्होंने बुक भी लिखी, अपनी अपनी बुक से बताया लोगों को, जो पढ़ सकते थे उनको बुक लिखी और जो नहीं पढ़ सकते थे उनको जा जाकर इकट्ठा कर करके समूह में समझाया। न्यूज़पेपर में भी छापा गया ये सब बातें। These were frequently read aloud in groups for the benefit of those who could not read and write. जो लिख और पढ़ नहीं सकते थे उनको इकट्ठा करके, हमने अभी बताया, एक सभा बनाई जाती थी और उनको वहीं पर रैली की तरह एक बताया जाता था कि देखिए राजा आपके खिलाफ ये कर रहा है, 100, 200, 400 लोग को जुटा करके ये सब बातें दार्शनिक जो थे, फिलोसोफर थे, वो करते थे। The news that Louis sixteen planned in impose further taxes to be able to meet the expenses of the state generated anger and protest against the system of privileges.
इसकी वजह से देखिए लुई सोलहवां ने क्योंकि कर को बढ़ा दिया था, यानी टैक्स को बढ़ा दिया था, जिसकी वजह से टैक्स को, टैक्स का रेट और ज़्यादा बढ़ गया था, और टैक्स का रेट जब बढ़ा तो जिसकी वजह से जो एक्सपेंसेस थे, जो खर्चे थे थर्ड स्टेट के, वो और ज़्यादा बढ़ने लगे, जिसकी वजह से जो थर्ड स्टेट के लोग थे उनके अंदर एंगर यानी गुस्सा आ गया, और गुस्से की वजह से उन्होंने इस सिस्टम के खिलाफ प्रोटेस्ट यानी विरोध करना शुरू कर दिया, और साथ ही साथ इस बात के लिए भी विरोध किया कि किसी भी व्यक्ति को जन्म से ही कोई विशेष अधिकार नहीं मिलने चाहिए। ठीक है, तो यहीं पे हमारा यह वीडियो खत्म होता है। आप बताइएगा जरूर कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।